नमस्कार दोस्तों, CM Creative Garden में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक बहुत सुंदर फूल दिखा रहा हूँ, Ranunculus. ये देखिए, ये मैंने ये बल्ब से ग्रो किए थे इनको, जिसमें से ये मेरे मैंने पांच लगाए थे, दो ख़राब हो गए थे, फिर ये तीन चल गए हैं। फिर भी मेरे पास कुछ कलर नहीं थे, इसलिए मैं दो प्लांट और लेके आया हूँ। और ये देखिए, बिल्कुल गुलाब के फूल की तरह से फूल होता है इसका। और ये अभी इसका सीज़न स्टार्ट हुआ है। और इसमें करीब पाँच छः कलर तो सिंगल में आते हैं, बाकी कुछ मल्टी कलर में आते हैं। जैसे ये पिंक है, ये ऑरेंज है, येलो, वाइट, रेड, और उसमें कुछ शेडेड में भी आते हैं। और ये इसकी ड्वार्फ वैरायटी है। और इसमें बिल्कुल ये फूल जो एक बार खिल जाता है तो पच्चीस तीस दिन तक आराम से खिला रहता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। बहुत सुंदर फूल आते हैं इसमें। और अभी पूरे पूरे धीरे धीरे करके ये गमला पूरा घना हो जाएगा और इसमें बहुत कलियां आएंगी। आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए, मैं इसमें कुछ कलर मेरे पास नहीं थे जो मैं ले आया हूँ, इसलिए ये मेरे को ये हंड्रेड रुपीज़ का नर्सरी से मिला है, पॉट्स के साथ में आया है ये। और एक ये मेरे को ये रेड कलर का है और एक ये वाइट है। अब मैं इनको बता रहा हूँ आपको कैसे रिपोर्ट करना है। आप इसको ज़रूर लगाइए, ये समझिए गार्डन में आपके पूरे गुलाब की कमी को पूरा कर देगा। और उसमें इतने भर भर के फूल आते हैं और ये काफ़ी लेट तक चलता है, ये मार्च अप्रैल लास्ट तक चलता है। और इसको बहुत ज़्यादा धूप भी नहीं चाहिए, सेमी शेड में भी चल जाता है ये पौधा। चलिए मैं आपको बताता हूँ जो हमारे कुछ पुराने गमले थे जिनमें पेड़ ख़त्म हो गए हैं। जैसे ये हमारा एक आठ इंची का पॉट है, इसमें मैं इसको लगाने जा रहा हूँ। ये हमारा इसमें जो प्लांट था गेंदे के सब ख़त्म हो चुके हैं, उनका सीज़न ख़त्म हो गया। तो अब मैं इन्हीं गमलों में उसको दोबारा रिपोर्ट करूँगा। ये देखिए हमने कितनी इसकी जो हमारे गमले की मिट्टी है बिल्कुल भुरभुरी है, ऐसी ही मिट्टी होनी चाहिए, क्योंकि अभी क्या है, बारिश भी हो जाती है कभी कभी जाड़ों में, तो पानी उससे आराम से ड्रेन आउट हो जाए। अब इस मिट्टी में हम लोग थोड़ा सा इसको फिर से रिचार्ज करेंगे। इसमें ये हम लोग वर, वर्मी कंपोस्ट है, इसको मिक्स करेंगे। ये जो हम लोगों ने मिट्टी स्टार्टिंग में बनाई थी अपनी विंटर के लिए, उसमें हम लोगों ने करीब फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल ली थी और ट्वेंटी परसेंट आपकी कोकोपीट ली थी और थर्टी परसेंट हमने वर्मी कंपोस्ट ली थी। अगर मिट्टी आपकी बहुत हार्ड है तो आप उसमें दस परसेंट बालू भी मिला लीजिए। ये मिट्टी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए कि पानी उसमें से बिल्कुल होल्ड नहीं करना चाहिए। देखिए आप। और अब हम इस मिट्टी को फिर से रिचार्ज करेंगे, इसको पावरफुल बनाएंगे। ये हमने इसमें वर्मी कंपोस्ट मिला ली है। अब ये है बोन मिल, तो हड्डी को चूरे की खाद बोलते हैं। दो मुट्ठी हम लोग ये मिला लेंगे।
ये कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, ये पूरे न्यूट्रिशन होते हैं इसमें। अगर ये मिल जाए, ये आराम से सभी नर्सरियों में मिल जाती है बीज की दुकानों में, या फिर आपसे कैल्शियम पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं, या मार्बल डस्ट। और ये हमारी नीम की खली है, ये भी हम लोग दो मुट्ठी डालेंगे। ये फंगिसाइड और खाद दोनों का काम करती है। अब इसको हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अब देखिए धीरे धीरे करके जनवरी भी आधे बीस जनवरी हो गई है। तो अब हम इसमें जो भी खाद वगैरह डाल लेंगे, इसलिए अच्छी मात्रा में डालेंगे, क्योंकि ये ऑर्गेनिक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें ये सीड सैम्पलिंग या सीड ग्रो करने का समय नहीं है। अब हम लोग नर्सरी से रेडी प्लांट ला के आराम से लगा सकते हैं और थोड़ी अच्छी केयर करेंगे, इसको अच्छा न्यूट्रिशन देंगे तो ये आराम से ग्रो हो जाएगा और पंद्रह बीस दिनों में बिल्कुल ये घना हो जाएगा। अभी भी आप इसको आराम से लगा सकते हैं। अब ये इसमें जो हमारे पुराने कैरी बैग्स थे, मैंने जो कपड़े वाले झोले आते थे, उनके भी टुकड़े आप लगा सकते हैं। ये अच्छे तरीके से पानी को फिल्टर कर देंगे। और ये हमने मिट्टी देखिए भर ली है इसमें। अभी देख लेंगे, इसी हिसाब से हम स्पेस बनाएंगे। और ये जो पॉट से लाए हैं इसको बस ऐसे हल्का सा रख के पीछे से टैप करेंगे, ये पूरा ऐसे निकल जाएगा। देख लेंगे इसमें इसकी जड़ें हैं, लेकिन इसको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे और इसको चुपचाप ऐसे गमले में रिपोर्ट कर देंगे। अब फ्रेंड्स इसको हम लोग उठा के अभी दो चार दिन सेमी शेड में रख देंगे, क्योंकि अभी थोड़ा बादलों का मौसम है, तो कहीं बारिश हो गई तो ज़्यादा हमारा पेड़ ख़राब भी हो सकता है। अब इसी तरह हम लोग अपना दूसरा प्लांट भी ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें पानी कैसे देना है। अब फ्रेंड्स हमने ये करीब 200 हंड्रेड एम एल पानी लिया है, इसमें ज़्यादा भी पानी नहीं डालेंगे। और इसमें ये हमारा फंगी साइड है, इसको एक बार मिला के ज़रूर डालेंगे। ये दो ये दो दो सौ एम एल पानी में हम लोग बस आधा चम्मच डालेंगे इसको, ताकि अभी हमारा नया पेड़ है पहली बार में कहीं ख़राब ना हो जाए, क्योंकि ये काफ़ी नाजुक पौधा होता है। इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको पेड़ों की जड़ों में आसपास डाल देंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें अभी हमको ज़्यादा पानी नहीं देना है, ये पानी धीरे धीरे इसमें पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा। और इसको अभी उठा के हम लोग थोड़ा शेड में रख देंगे और उसको फिर नेक्स्ट डे इसको जब धूप निकलेगी तो उसको धूप में लगा रख देंगे, ताकि हमारा प्लांट ख़राब ना हो। ये थोड़ा सोफिस्टिकेटेड प्लांट होता है और थोड़ा कॉस्टली भी आता है। और अब ये धीरे धीरे इसमें ग्रो करेगा, पूरा ये गमला हमारा भर जाएगा इससे। और फिर इसमें देखिए ढेरों कलियाँ निकल रही हैं और अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। ओके फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.